किसानों के खेतों में लगे बड़े बड़े बिजली टावरों का क्या किसानों को कोई मुआवजा मिलता है? क्या सरकार किसानों को कोई मंथली किराया देती है? क्योंकि किसानों की ज़मीन के अंदर जो बड़े बड़े बिजली टावर लगा दिए गए, जो हाई टेंशन लाइन का एक जाल बिछा दिया गया, जिसकी वजह से ज़मीनों की कीमत भी घट गई, लैंड वैल्यू काफ़ी कम है, उनको कोई लेना पसंद नहीं करता। तो क्या किसान को कोई ऐसा फ़ायदा सरकार देती है? यदि किसी किसान के खेत में बिजली टावर यानी बड़े खंभे लगे हैं तो उनको कोई किराया मिलता है या फिर उनको एक बार में कोई शुल्क भुगतान किया जाता है या मुआवजा दिया जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, पिछले कुछ दिनों पहले ही मेरे पास एक मध्य प्रदेश से किसान हैं मनीष पटेल, उनका फ़ोन आया कि सर मेरे एक एकड़ ही ज़मीन है और उसके अंदर ही अब बिजली टावर बड़ा वाला लगा दिया गया, जिसकी वजह से मेरी आधी एकड़ ज़मीन बिल्कुल खेती योग्य नहीं रही। क्योंकि एक तो ज़मीन की कीमत वैसे घट गई, क्योंकि एक एकड़ ज़मीन है उसमें से आधे के अंदर वो बिजली टावर लग गया, तो लेने वाला ये सोचेगा इसमें से अपने को पैदा तो सिर्फ आधा एकड़ की मिलनी है। दूसरे यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा, उसके अंदर जो फसल खड़ी है, मान लीजिए चाहे वो कॉटन है या फिर गेहूं की फसल है, जैसे ही वो सूखेगी तो वहाँ पे एक सबसे बड़ा रिस्क रहता है कि आग लगने का, जिसकी वजह से भी इसको कोई लेना पसंद नहीं करता। तो उन्होंने बताया कि सर मेरे को ना तो कोई मुआवजा दिया गया, ना मेरे से पूछा गया, अब मेरे खेत के अंदर डायरेक्ट ही मेरे को तो जिस दिन लगाने आए उस दिन पता चला कि हाँ यहाँ पे बिजली टावर लगेगा। तो उसके बाद उन्होंने रिक्वेस्ट की कि सर आप ऐसी कोई योजना है भारत सरकार की जिसकी वजह से किसानों के खेत में बिजली टावर लगता है तो उसका कोई मुआवजा मिलता हो या उसका कोई किराया मंथली उनको मिलता हो, तो आप हमें बताएँ। इसके लिए हमने एक आरटीआई का प्रयोग किया। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट जो होता है, आरटीआई यानी अपने को सूचना का अधिकार कह सकते हैं। तो हमने आरटीआई लगाई कि क्या भारत सरकार किसानों को ऐसा कोई मुआवजा देती है या फिर उनको किराया दिया जाता है, क्योंकि सरकार भी उपभोक्ताओं से मिड जो स्थायी शुल्क है, मीटर शुल्क है, इस प्रकार से अलग-अलग जो बिजली उपभोग है, यानी बहुत सारा पैसा वसूलती है। तो क्यों ना किसानों को भी उनका जो नुकसान हुआ है, उनकी जो ज़मीन खाली रही है, ज़मीन की जो कीमत घटी है, उसके नाम पे कोई मुआवजा मिले या फिर किराया दिया जाए। तो ये बात बहुत कुछ हद तक सही भी है। हालांकि हमें इस आरटीआई का अभी तक कोई जवाब सरकार की तरफ से नहीं मिला है। इसका एक जो पीरियड होता है उसके दौरान ही अपने एक बार इंतज़ार करेंगे, यदि इसके बाद भी अपने को कोई इंतज़ार नहीं मिलता है तो आगे का अपने कोई कदम उठाएंगे, क्योंकि हमने भी उनकी बात को समझा, उनकी पीड़ा को समझा कि ये बात उनकी बिल्कुल सही है। एक एकड़ का किसान है और उसके खेत में बिजली टावर लग गया, जिसकी वजह से उसकी ज़मीन तो आधी रह गई, ज़मीन की कीमत घट गई और उसके पास अब बोने योग्य क्षेत्रफल वो भी आधे से कम बचा है। तो ऐसे में जो किसान है उसकी पीड़ा बिल्कुल जायज़ है, उनको मुआवजा मिलना चाहिए। तो आप लोगों के ध्यान में, या आप जैसे यूट्यूब चैनल पे हमारे दो लाख छब्बीस हज़ार किसान जुड़े हुए हैं और बाकी हो सकता है इस पे कोई वकील भी हो, कोई एडवोकेट या इस तरीके की जानकारी रखता हो, तो आपसे भी मेरा निवेदन रहेगा, यदि सरकार ऐसा कोई मुआवजा देती है या किराया देती है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में उसकी जानकारी जरूर शेयर करें, ताकि इसका अधिक से अधिक किसान भाइयों को फ़ायदा मिल सके।
क्योंकि अक्सर देखा गया है कि बहुत सारे किसानों की ज़मीनों से ऐसे बड़े बड़े बिजली टावर गुजरते हैं, वहाँ पे हाई टेंशन लाइन का जो तार है वो बिछा दिया जाता है, जाल सा बिछा हुआ नज़र आता है, जिसकी वजह से खेती में बहुत बड़ा रिस्क, साथ में खेती करने योग्य भूमि घट गई, भूमि की कीमत घट गई और किसानों को मिलता कुछ नहीं। तो यहाँ पे आपके भी सुझाव आमंत्रित है, क्या हमें इसके लिए आगे कोई कदम उठाना चाहिए, ये मांग जायज़ है या नाजायज़, इस संबंध में भी आप अपनी राय जरूर दें और यदि कोई इस संबंध में कोई जानकारी रखता है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो इसे अधिक से अधिक लाइक व शेयर जरूर करें। इसके अलावा दोस्तों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि भविष्य में भी आपको किसानों से जुड़ी हर एक महत्वपूर्ण खबर सबसे पहले प्राप्त हो।